गाइस अगर आप भी अपने फेसबुक पेज को परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने फेसबुक पेज को मोबाइल से किस तरीके से परमानेंटली डिलीट कर सकते हो, क्योंकि पहले का जो हमारा क्राइटेरिया था काफ़ी ज़्यादा चेंज हो चुका है। अब हमें बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है अपने फेसबुक पेज को डिलीट करने में। तो इस वीडियो में मैं आपको कम्प्लीटली गाइड करने वाला हूँ कि किस तरीके से आप अपने फेसबुक पेज को डिलीट कर सकते हो। बाई चांस अगर आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा अकाउंट अगर क्रिएट कर लिया है एंड अगर आप उसमें से कुछ कुछ अकाउंट को डिलीट करना चाह रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। सो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को कम्प्लीटली वॉच कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं जो आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। सो, इस वीडियो को आपको स्किप नहीं करना है गाइस, नहीं तो आप लोग नहीं समझ पाओगे। एंड आप लोगों से एक और छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप लोग साथ में एक और फ़ोन रख लो, एक में आप लोग वीडियो मेरी वॉच करो एंड सेकेंड में आप लोग उसे ट्रायल करो किस तरीके से मैं कर रहा हूँ। सेम टू सेम प्रोसेस आपको नेक्स्ट वाले फ़ोन में भी करना है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से करना। उससे पहले अपने भाई का नाम भी जान लो गाइस, मेरा नाम है रेहान और मेरी चैनल पर पहली बार विजिट किया हो तो जरूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को दबा देना ताकि हमारी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जरूर से इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड हम लोग अब फ़ोन पर चलते हैं एंड सारा प्रोसेस करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि मैं अपने फ़ोन की स्क्रीन पर आ चुका हूँ। अब जो मैं आपको प्रोसेस बता रहा हूँ आपको सेम टू सेम करना है, ठीक है। ध्यान से देखना गाइस, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, नहीं तो नहीं समझ पाओगे, ठीक है। तो देखो यहाँ से मैं अपना फेसबुक को ओपन कर लेता हूँ। ये आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है अगर आपके फ़ोन में नहीं है तो। तो जस्ट यहाँ से मैं अपना फेसबुक ऐप को ओपन कर रहा हूँ। तो ये मेरा फेसबुक ऐप ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर मैं थ्री डॉट पे क्लिक कर देता हूँ। तो ये देखो यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ कॉर्नर पे, तो देखो यहाँ पर मेरा जो जो फेसबुक पेज वगैरह बना हो वो भी शो हो रहा है एंड मेरा जो फेसबुक का प्रोफाइल है वो भी शो हो रहा है। तो अभी जस्ट हमें ये ऊपर वाला जो पिक्सल स्टूडियो इसे हमें डिलीट करना है अकाउंट को, ठीक है। तो कैसे करने हैं अब मैं आपको बताता हूँ। जस्ट आपको यहाँ पर आने के बाद में जस्ट आपको नीचे आ जाना, ध्यान से देखना गाइस, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, ठीक है। सो यहाँ पर आने के बाद में देखो यहाँ पर आपको नीचे एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक कर देने हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में अब देखो आपको यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप आ जाओगे सिंपली। आने के बाद में देखो यहाँ पर आप इतना सारा ऑप्शन मिल रहा है, कहीं पर ही आपको नहीं जाना है। जस्ट सिंपली आपको देखो यहाँ पर एक पेज सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पर आपको विजिट करनी है। करने के बाद में देखो यहाँ पर आपको ऊपर नेम शो हो रहा है, नीचे आ जाना है, इस पर कहीं क्लिक नहीं करना आपको। अब देखो यहाँ पर आपको मिल जा रहा ऑप्शन काफी ज्यादा, ठीक है। यहाँ पर आपको आ जाने है फेसबुक पेज इंफॉर्मेशन पे आपको आ जाने है। देखो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है एक्सेस एंड कंट्रोल, इस पे आपको क्लिक कर देने हैं। करने के बाद में देखो यह हमारा पेज खुल चुका है। अब हम लोग यहाँ से अपना फेसबुक पेज को डिलीट कर सकते हैं परमानेंटली।
तो जस्ट हमें यहाँ पर क्लिक करनी है एक बारी। क्लिक करने के बाद में अब आपको देखो ऑप्शन दे रहा है deactivate your page and next आपको मिल रहा है डिलीट पेज। तो अगर आप इसे परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो डिलीट वाले पेज पे क्लिक करोगे एंड अगर आप अपना अकाउंट को टेम्पोररी डिसेबल करना चाहते हो तो आप डिसेबल वाले पे क्लिक करोगे। तो देखो यहाँ पर आपको सारा कुछ लिख दिया है कि आपका फोटोज वगैरह जो भी आपने शेयर किया था वो पब्लिक को विजिबल नहीं होंगे डीएक्टिवेशन में। एंड डिलीट में आपको कह रहा है कि आप जो भी अपना फोटोज वीडियोस वगैरह रहेंगी वो सारा कुछ आपके डिलीट हो जाएंगे परमानेंटली, आपकी कुछ भी विजिबल नहीं रहेंगे, ठीक है। तो ये आप लोग मेक श्योर हो जाना, उसके बाद ही अपना अकाउंट को डिलीट करना है, ठीक है। तो जस्ट हमें अब यहाँ पर आपको चेक करना है, then यहाँ पर आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में देखो अब आपसे पूछ रहा है कि आपको डिक्लेयर करना है कि आप किस लिए अपना फेसबुक पेज को डिलीट करना चाह रहे हो, एक रीज़न दो। तो रीज़न में आपको इसमें से चार पांच ऑप्शन आपको मिल जाते हैं, कुछ भी आपको दे देने हैं। तो यहाँ पर ही मैं simply I don't feel safe on Facebook ये मैं सिलेक्ट कर देता हूँ। एज विश अगर आप कुछ और देना चाहते हो तो आप दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब देखो अब आपको इसमें से किसी में भी क्लिक नहीं करना है, जस्ट आपको यहाँ पर ही कंटिन्यू का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस पर आपको क्लिक कर देने हैं। अब देखो यहाँ पर आपको सारा कुछ बोल रहा है कि आपका इतना फोटोज था, इतना सारा वीडियो था, सारा कुछ अगर आप बैकअप बनाना चाहते हो तो यहाँ से आप ट्रांसफर भी कर सकते हो अपने फोटोज वीडियो को। यहाँ पर क्लिक करके इंफॉर्मेशन पे जाके आप इसका बैकअप कर सकते हो, ठीक है। एंड अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो तो ये डाउनलोड भी कर सकते हो, ठीक है। सारा ऑप्शन मिल जाता है। तो सिंपली अभी मैं सिंपली आपको इसे डिलीट का ट्रायल दे रहा हूँ कि आप किस तरीके से डिलीट कर सकते हो। सो डिलीट पे हमें क्लिक करना है, ध्यान से देखना गाइस, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। अब देखो यहाँ पर आपको कह रहा है कि इंटर your password, जो आपने फेसबुक अकाउंट पे जो पासवर्ड डाले थे उसे आपको यहाँ पर एंटर करना है, तभी आपका पेज यहाँ से डिलीट होगा, ठीक है। बाय चांस अगर आप लोग फेसबुक का अपना पासवर्ड भूल चुके हो तो जस्ट आपको यहाँ से बैक आ जाना है एंड ऐप पे आपको फेसबुक को वापस से लॉग आउट मार के लॉग इन कर लेने हैं। Then यहाँ से आप सिंपली अपना फेसबुक अकाउंट को एंटर करोगे जैसे ही पासवर्ड को, तो ये आपका अकाउंट वेरीफाई लेगा, then आपका फेसबुक पेज जो है परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। तो ये छोटा सा टिप्स था गाइस जो कि मैंने आप लोग को दिया है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से आप लोग को काफ़ी ज़्यादा हेल्प हुई होगी। अगर कोई भी प्रॉब्लम अगर आती है तो आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं कोशिश ज़रूर करूँगा। बिजी बहुत रहता हूँ गाइस, बट मैं कोशिश ज़रूर करूँगा आप लोग का सभी का रिप्लाई दे सकूँ एंड मैं कमेंट सभी का रीड करता हूँ, तो आप लोग अपना कमेंट दे सकते हो, ठीक है।
तो इस वीडियो को बस यहीं पर एंड करता हूं गाइस। एंड अगर सीखना चाहते हो कि फेसबुक पेज पर वीडियो कैसे अपलोड करते हैं सही तरीके से, जिससे कि हमारे अकाउंट पे मिलियंस पे व्यूज़ आ जाए, ये अगर सीखना चाहते हो तो मेरी ये वाली वीडियो को आप लोग जरूर से देख लेना। इसमें भी आप लोग सीख जाओगे कि किस तरीके से फेसबुक पेज पर वीडियो वगैरह अपलोड करते हैं। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करता हूँ। मैं मिलता हूँ आप लोग को किसी और सी नई सी इंटरेस्टिंग सी वीडियो के साथ में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना।